Bismillahirrahmanirrahim. Uh, today we have to discuss the topic uh, spectrometer. It is a device that is used to study the spectrum of various sources of light. और इसके spectrum को स्टडी करने के लिए हम यूज़ करते हैं डाइफ्रैक्शन grating या फिर prism. डाइफ्रैक्शन grating क्या है कि ये एक अनब्रेकेबल ग्लास शीट होती है जिसके ऊपर लाइंस रूल की होती हैं। जैसे कि अगर आप किसी शीशे के ऊपर लाइन लगा दें, स्क्रैच है टाइप जैसा होता है, तो वो जहाँ पे लाइन होती है वहाँ से वो मीडियम ओपेक हो जाता है, यानी उसमें से लाइट नहीं गुजर सकती। तो इस तरह से इस पे नंबर ऑफ़ लाइंस लगी होती हैं कि वो जो जहाँ पे लाइंस लगाई होती हैं वो मीडियम ओपेक होता है और उनके दरमियान की जो लाइंस होती हैं, जो गैप होता है, वो स्लिट्स की तरह काम करता है। तो उसमें से लाइट गुजरने के बाद लाइट रेज इंटरफेयर करती हैं, बेंड होने के बाद, जिसे हम नाम देते हैं डाइफ्रैक्शन का। डाइफ्रैक्शन grating भी यूज़ करते हैं हम इसमें या फिर prism को यूज़ करते हैं। इसका प्रिंसिपल क्या है? Light is dispersed into different colours after passing through the prism. Prism के को अगर आप लाइट के सामने करें तो ये लाइट रे को, वाइट लाइट को डिस्पर्स कर देता है सेवन कलर्स में। इसकी कंस्ट्रक्शन में क्या, it consist of three major parts, collimator, turn table and telescope. ये ये देखें, ये जैसे इस तरह की होती है ये। इसकी एक ये जो है साइड ये है, एक ये वाली साइड है हमारे पास कॉलीमीटर। इसके सामने हम यहाँ पे बाहर रखते हैं कोई भी सोर्स ऑफ लाइट, वो यहाँ पे एक नैरो स्लिट होती है जिसमें से लाइट रेज अंदर जाएंगी। और ये दूसरी साइड पे है टेलीस्कोप। टेलीस्कोप को और कॉलीमीटर को हम इस तरह से एडजस्ट करते हैं कि ये सामने जो टर्न टेबल है सेंटर में, इसके ऊपर रखते हैं prism. तो फिर हम जैसे जैसे टेलीस्कोप को घुमाते जाएंगे, इस पे prism क्या करता है, लाइट को सेवन कलर्स में डिस्पर्स कर देता है। हम ये घुमाते जाएंगे इसको टेलीस्कोप को, पहले हमें एक कलर नज़र आएगा, फिर सेकंड नज़र आएगा, फिर थर्ड, फिर फोर्थ, इस तरह सेवन कलर्स हमें बारी बारी इस टेलीस्कोप के थ्रू नज़र आते जाएंगे। और अगर हमने लेना है डाइफ्रैक्शन grating तो उसमें उसी तरह से हम लेंगे जैसे इंटरफेरेंस के लेते हैं ऑर्डर्स कि पहले आएगी ब्राइटनेस, फिर डार्कनेस आएगी, फिर ब्राइटनेस आएगी, फिर डार्कनेस आएगी। इस तरह ऑर्डर से, ऑर्डर ऑफ डाइफ्रैक्शन से हम फाइंड करते हैं फिर वेवलेंथ। यह भी हम आगे डिटेल में स्टडी करते हैं इसको। कॉलीमीटर क्या है, जो फर्स्ट पार्ट है इसका कॉलीमीटर, ये एक मेटेलिक ट्यूब है जिसके एक एंड पे लगा होता है कॉन्वेक्स लेंस और दूसरे एंड पे होती है नैरो स्लिट। नैरो स्लिट के हम सामने रखते हैं लाइट सोर्स को।
उस स्लिट में से लाइट रेज गुजरने के बाद जब कॉन्वेक्स हम इस तरह से एडजस्ट करते हैं कि जो लाइट रे सोर्स है वो कॉन्वेक्स लेंस के फोकल पॉइंट पे लाई करे। और जब किसी भी ऑब्जेक्ट को हम फोकल पॉइंट पे रखते हैं तो लाइट रेज जो है इन्फिनिटी से आने वाली लाइट रेज को वो क्या करेगा, पैरेलल कर देंगे। लाइट रेज उसमें से गुजरने के बाद पैरेलल हो जाएंगी। कॉन्वेक्स लेंस को हम कन्वर्जिंग लेंस भी कहते हैं कि इन्फिनिटी से आने वाली लाइट रेज को, सॉरी फोकल पॉइंट से आने वाली लाइट रेज को पैरेलल कर देता है और पैरेलल लाइट रेज को फोकस कर देता है फोकल पॉइंट पे। ये इसकी दोनों एबिलिटीज़ हैं। It is used to make light rays parallel coming from uh, source. It consists of a metallic tube such that there is a convex lens at one end and an adjustable slit on the other end. When light is adjusted at focal point of convex lens, then light rays coming from source become parallel after passing through after passing through the convex lens. अब देखें ये एक तरफ है लाइट सोर्स, ये स्लिट में से लाइट रेज गुजरी। हम इस तरह से एडजस्ट करते हैं कि ये सोर्स इस कॉन्वेक्स लेंस के फोकल पॉइंट पे लाई करे। यहाँ पे इस एंड पे है कॉन्वेक्स लेंस। ये कॉन्वेक्स लेंस जो है इसमें से जब लाइट रेज गुजरेंगी तो वो पैरेलल हो जाएंगी, यानी सिर्फ पैरेलल डायरेक्शन में ही मूव करेंगी। पैरेलल हम इसलिए लेते हैं ताकि वो grating पे या prism पे एग्जैक्टली फॉल कर सकें, वो डिस्पर्स ना हो। सेकेंड पार्ट है इसका turn table. A prism or diffraction grating is placed on the turntable that can be rotated about fixed vertical axis. जो टर्न टेबल है ये रोटेटेबल होता है, इसको हम रोटेट कर सकते हैं एक फिक्स्ड वर्टिकल एक्सिस के अबाउट, और इसके साथ एक स्केल अटैच होता है जिसकी ग्रेजुएशन की होती है हाफ डिग्रीज में, यानी एक लाइन हाफ डिग्री को रीड कर रही होती है। सर्कुलर स्केल है तो टोटल होंगे 360 डिग्री। जो स्केल यहाँ पे हमने लगाया होता है वो एक लाइन हाफ डिग्री को रीड कर रही होती है, फिर दो लाइन हो जाएंगी तो वन डिग्री, इस तरह से काउंटिंग होती है। आगे है टेलीस्कोप। ये देखें इस तरह से होता है ये स्केल हमारे पास कि ये जैसे ये 280 है, इसके बाद ये एक लाइन छोड़ के फिर 281, 282, फिर 283, 284, 285, और ये सेंटर वाली जो छोटी लाइंस हैं नीचे वाले स्केल की जो छोटी लाइंस हैं ये हाफ डिग्री को रिप्रेजेंट कर रही होती हैं। ये वाला जो स्केल है ये फिक्स होता है टर्न टेबल के साथ। टेलीस्कोप किस लिए है? टेलीस्कोप के साथ भी एक स्केल अटैच होता है जिसे हम वर्नियर स्केल कहते हैं। ये वर्नियर स्केल जो है ये टेलीस्कोप के साथ ही मूव करता है। अब टेलीस्कोप जो होती है उसका वर्टिकल एक्सिस वही है जो टर्न टेबल का है, लेकिन वो उसके गिर्द घूम सकती है, 360 डिग्री एंगल पे हम उसको रोटेट कर सकते हैं। A telescope fixed on a stand and is rotatable about the same vertical axis as that of turntable. A vernier scale is also attached along with telescope. ये वर्नियर स्केल जो है, जहाँ पे वर्नियर स्केल का ज़ीरो आता है वो एंगल की रीडिंग हमने मेजर करनी होती है।
अब हम देखते हैं इसकी working. Before using a spectrometer, turn table is adjusted by using a levelling screw. ये देखें जो इसकी प्रीवियस फिगर है, इसमें टर्न टेबल जो है ये ऊपर नीचे हो सकता है। हमने कॉलीमीटर और टेलीस्कोप के लेवल के हिसाब से इसको एडजस्ट करना है ताकि जो लाइट रेज हैं वो prism के अंदर से गुजर सकें। ना तो हमने ज़्यादा नीचे करना है लेवल, ना ज़्यादा अप ऊपर करना है। The collimator is adjusted to get the parallel rays of light. The telescope should focus so that the parallel rays entering it are focused at the cross wires near the eyepiece. Eyepiece के ऊपर cross wires लगी होती हैं। जब एग्जैक्ट उस क्रॉस वायर पे यानी सेंटर में, यानी जैसे एक सर्कल में आप लाइन लगा लें सेंटर में वर्टिकल भी और हॉरिजॉन्टल भी, वो कहलाती हैं क्रॉस वायर्स। हम इमेज जो इमेज है उसको फोकस करते हैं उन क्रॉस वायर्स के ऊपर ताकि एग्जैक्ट सेंटर में आए। इस तरह से जैसे prism में से गुजरने के बाद लाइट डिस्पर्स हो जाती है, red, orange, yellow, green, blue, indigo and violet, ये सारे कलर्स होते हैं। तो अगर हम ऐसा करें कि जैसे जैसे टेलीस्कोप को रोटेट करते जाएंगे ये डिस्पर्शन एंगल हमारे पास आता जाएगा जो कि टर्न टेबल के साथ और टेलीस्कोप के साथ स्केल अटैच है, वो इस एंगल को मेजर करेगा। और रेड कलर के लिए एंगल हम मेजर करेंगे, उसके बाद फिर ऑरेंज कलर के लिए मेजर करेंगे, फिर येलो के लिए, फिर ग्रीन के लिए। इस तरह हम हर कलर के लिए डिस्पर्शन एंगल फाइंड कर सकते हैं by using a telescope in spectrometer. Uses हैं spectrometer के, ये किस लिए यूज़ होती है, ये शॉर्ट में भी आ जाते हैं यूजेस इसके। It is use to study the spectrum of light source and study the deviation of light from prism. के लाइट देखें, लाइट रेज जो है वो उसी डायरेक्शन में मूव नहीं करती, बल्कि लाइट क्या हुआ है, डेविएट हो जाती है। यानी एक मीडियम से जब दूसरे मीडियम में एंटर होती है लाइट तो वो अपने नॉर्मल से उसमें की जो डेविएशन है वो भी हम स्टडी कर सकते हैं by using prism. Calculate the refractive index of material of the prism. किसी भी मटेरियल का रिफ्रैक्टिव इंडेक्स फाइंड करने के लिए भी इसे हम यूज़ करते हैं। रिफ्रैक्टिव इंडेक्स क्या होता है, ये रेशो है speed of light in vacuum to the speed of light in medium. जिस मीडियम में से लाइट रे की हमने फाइंड करनी हो, जो मीडियम कर लेंगे उसका रिफ्रैक्टिव इंडेक्स हम फाइंड कर सकते हैं। अगर ग्लास, जैसे prism ग्लास का बना होता है तो हम ग्लास का रिफ्रैक्टिव इंडेक्स फाइंड कर सकते हैं। Measure the wavelength of light using diffraction grating by the relation. ये जो रिलेशन है d is equal to sine d sine theta equal to m lambda, इससे हम m order को रिप्रेजेंट कर रहा है। अगर हमें ऑर्डर नोन हो, first order maxima, second order है या थर्ड ऑर्डर है, और एंगल की वैल्यू हम यहाँ पे पुट करेंगे। डी है इसमें grating एलिमेंट, ये number of lines per centimetre जो रूल की होती हैं grating पे, ये वो वैल्यू हमने पुट करनी है यहाँ पे। तो इस फार्मूले से हम अननोन वेवलेंथ किसी भी लाइट सोर्स की फाइंड कर सकते हैं। ये लॉन्ग में आता है ये क्वेश्चन, या इसमें शॉर्ट में आ जाती है इसके पार्ट्स की डिस्क्रिप्शन कि ये किस लिए यूज़ होता है। तो आ, बाकी आ, ये लॉन्ग के लिए आपने तैयार करना है यूजेस और कॉलीमीटर, टर्न टेबल, टेलीस्कोप के यूजेस शॉर्ट के लिए आपने करने हैं कि ये इनका क्या पर्पस है।